हेलो दोस्तों, S.k Electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों 24 इंच यानी 24 इंची की LED TV repair होने के लिए आया है। इसके अंदर बैकलाइट ठीक है, ग्राफिक की प्रॉब्लम है, यानी कि पैनल के अंदर कोई ना कोई समस्या है। और मैंने इसका यहाँ से कवर खोल लिया है आपको दिखाने के लिए कि कैसा है। ठीक है, हम इसकी प्रॉपर वीडियो बनाएंगे, आपको प्रॉपर समझाएंगे, आपको पूरा फॉल्ट दिखाएंगे क्या इसके अंदर कमी आई है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले आपको कमी दिखाते हैं। मैंने मेन प्लग लगाया, रेड लाइट यहाँ पे आ चुकी है, आप देख सकते हैं अच्छे तरह से। ठीक है, रेड लाइट आ गई। रेड लाइट आने के बाद दोस्तों मैं यहाँ पे स्टैंड बाय से ऑन करूंगा। अभी स्क्रीन की तरफ देखो, अभी कुछ नहीं है। ठीक है, अब मैं इसको ऑन करता हूँ। वैसे तो ऑन होने ऑन होने रहा, देखो ये होगी, ये देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखो ब्लू लाइट आ चुकी है, मतलब स्टैंड बाय से रिलीज होगी। और यहाँ पे ग्राफिक कुछ नहीं आ रहे। अब देखो सबसे पहले हम बहुत सारी चीज़ों को चेक करना है इसके अंदर। देखो मैं आपको बताता हूँ। देखो सबसे पहले दोस्तों हम ये कंफर्म करेंगे कि हमारे बोर्ड से दिक्कत है या ये हमारे पीसीबी से दिक्कत है, मतलब जो इसके अंदर पैनल के अंदर पीसीबी लगी हुई है या ग्लास के अंदर दिक्कत है या कोफ के अंदर दिक्कत है। ये सारी चीज़ों का पता लगाने का बहुत अच्छे से तरीका है। वो तरीका जान लोगे तो दोस्तों आप रिपेयर आसानी से कर पाओगे। क्या आपके बोर्ड में दिक्कत है जिस वजह से ग्राफिक नहीं आ रहे, क्या आपके एलवीडीएस खराब है, क्या आपकी ये खराब है, तो सारी चीज़ें को कंफर्म करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए हम कैमरामैन को कैमरा देते हैं, दोनों हाथ से अच्छे से पकड़ लो। और यहाँ पे सबसे पहले हम चलती हुई एलईडी के अंदर यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, आप मल्टीमीटर लेंगे। ठीक है, मल्टीमीटर लेंगे या पहले आप इसको एलईडी को बंद कर लेंगे। यहाँ से हमने ये वाला पावर वाली पिन हटा ली। पावर वाली पिन हटाने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको एलवीडीएस निकालना है। सबसे पहले ये काम करना है, एलवीडीएस निकालना है। तो देखेंगे यहाँ पे दिखाइए, पास से दिखाइए, यहाँ पे देखेंगे बिल्कुल पिने जो है बिल्कुल क्लीन है, कोई गंदी वंदी नहीं हो रही। तो इसको वापसी लगा देंगे। ठीक है, हम यहाँ पे इसकी पिन को वापसी लगा देंगे, क्योंकि सबसे पहला काम हमारा यही होता है, क्योंकि अगर ये किसी वजह से ज़्यादा गंदी हो रही होगी तब भी दिक्कत आएगी। अब इधर की तरफ आ जाएंगे, फिजिकल चेक करेंगे। देखो यहाँ पे फिजिकल देखो, चूहे हुए ने तो नहीं काट रखा, यहाँ पे बिल्कुल साफ है और कनेक्टर बिल्कुल सही तरीके से लगा हुआ है। तो चलिए एलईडी को दोबारा से ऑन करते हैं। तो सबसे पहले जो दोस्तों हमें वोल्टेजेस चेक करनी है वो चेक करनी है। जो हमारा यहाँ पे मेन बोर्ड है, इस मेन बोर्ड से जो यहाँ पे पैनल लगा हुआ है, इस पैनल पे 12 वोल्ट बननी है नहीं बननी है, यानी कि इस पैनल को चलाने के लिए वोल्टेज बननी है नहीं बननी है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक प्रोब यहाँ पे ग्राउंड कर देंगे यूएसबी वाले पॉइंट पे। यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हैं लोहे वाले पॉइंट पे। ठीक है, इस तरह से। अब यहाँ पे आप पैनल को देखेंगे, यहाँ पे ये रजिस्टर देख रहे हैं, ये रजिस्टर है ना, ये रजिस्टर, ये रजिस्टर यानी कि यहाँ पे जो ये रेड कलर की लाइन है, देखो ये रेड कलर एलवीडीएस है, एलवीडीएस में रेड कलर की जो लाइन है सप्लाई लाइन है। अब सप्लाई लाइन में 5 वोल्ट आ सकती है या 12 वोल्ट आ सकती है। ये बोई का पैनल जो है 12 वोल्ट वाला पैनल है। तो ये सीधा हमारा दोस्तों यहाँ पर ये जो ट्रैक आ रहा है, ये है कि यहाँ पे रजिस्टर लगा हुआ है जो कि फ्यूज का काम करती है। तो इसके दोनों तरफ 12 वोल्ट आ जाना चाहिए जबकि हम जब हमारा पैनल ऑन हो। तो यहाँ पे लगाएंगे पिन, मीटर में देखेंगे अभी कोई वोल्टेज नहीं। अब यहाँ पे ऑन करते हैं पहले एलईडी रेड लाइट में है, ठीक है। अब मैं इसे ऑन करता हूँ, ठीक है। ये देखो अब पैनल की इसकी तरफ देखेंगे, मीटर की तरफ देखो 12 वोल्टेज आ गई और यहाँ पे जो है बैक लाइट भी आ गई है, ठीक है। जबकि यहाँ पे 12 वोल्ट आ गई और यहाँ पे आप देखेंगे तो दोस्तों कोई भी ग्राफिक नहीं है, ठीक है, कोई भी ग्राफिक नहीं है। अब यहाँ पे आ जाइए, अब यहाँ पे हमारी कुछ वोल्टेजेस होते हैं पैनल के अंदर, तो दोस्तों थोड़ा सा मैं लाइट फिल करके दिखाता हूँ, ठीक है, आपको अच्छे से दिखेगा। देखो अब मैं आपको थोड़ा सा पास से दिखा देता हूँ। ये देखो यहाँ पे हमारे पैनल के अंदर कुछ वोल्टेजेस होते हैं, जैसे कि मैं आपको पता है, नहीं पता तो मैं बता दूं, जैसे वीजीएच हुआ, वीकॉम हुआ, एवीडीडी हुआ, वीडीडी हुआ, वीजीएल, इस तरह के कुछ पॉइंट्स होते हैं इन, इस पैनल के अंदर, ठीक है। उन पॉइंटों पे सभी पे वोल्टेज आनी चाहिए, जबकि अगर वोल्टेज आ रही है तब भी पैनल में ये फॉल्ट है तो, तो फॉल्ट बताएंगे क्या हो सकता है, अगर नहीं आ रही तो, तो बताएंगे क्या हो सकता है। तो सबसे पहले हम ये वोल्टेजेस देख लेंगे। हमने वीसीसी जो वाला जो पॉइंट है वीडीडी, तो हमने यहाँ पे 12 वोल्टेज चेक कर ली थी, यानी कि जो आ रही है। तो चलिए दोबारा से चेक कर लेंगे, ठीक है जी। यहाँ पे तो यहाँ पे सबसे पहली वोल्टेज देखेंगे, ये वीडीडी वोल्टेज है जो कि 12 वोल्टेज बिल्कुल पास आ रही है, ठीक है। फिर हम करेंगे वीजीएच की वोल्टेज चेक। यहाँ पे देखिए पास से दिखाइए सर, ये देखो यहाँ पे वीजीएच लिखा हुआ है पॉइंट पे, ठीक है, ये वीजीएच लिखा हुआ है। वीजीएच की वोल्टेज चेक करेंगे, यहाँ पे वीजीएच की कोई भी वोल्टेज नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको पैनल की एक डेटा शीट दिखाऊंगा, तो यहाँ पे मैं ना बता के आपको बता देता हूँ दोस्तों, जो यहाँ पे वीजीएच वाला पॉइंट है वीजीएच, तो यहाँ पे 28 वोल्ट टू 30 वोल्ट आती है, ये जो वीजीएच वाला पॉइंट है, यहाँ पे वीजीएच वाला जो आप पॉइंट देख रहे हैं, और जबकि यहाँ पे आप देख सकते हैं वोल्टेज कोई भी नहीं है और LED TV हमारा इस कंडीशन में ऑन है, ठीक है। अब आ जाते हैं अगला, यहाँ पे एवीडीडी, यहाँ पे एवीडीडी की वोल्टेज चेक करेंगे, देख सकते हैं पैनल पे क्या शो हो रहा है, 7 किलो ओम यहाँ पे आप देख सकते हैं, जबकि ये नहीं होना चाहिए। वीडीडी की 3.3 वोल्टेज आती है एवीडीडी की, ठीक है, ये हमारी वोल्टेज नहीं बननी, ठीक है। अब यहाँ पे चेक करेंगे वीजीएल पॉइंट, देखें यहाँ पे आइए पास से दिखाइए, यहाँ पे दोस्तों छोटा सा लिख रहा है वीजीएल, ये देख लो, ठीक है। इस पे पॉइंट पे लगा के चेक करेंगे, ये देखो माइनस के फाइव वोल्ट टू माइनस के बारह वोल्टेज मिलने चाहिए थे, जो कि यहाँ पे तेरह किलो ओम रीडिंग मिल रही है, ठीक है। तो ये सारी वोल्टेजेस हमारी आ ही नहीं रही हैं। अब ये सारी वोल्टेज नहीं आ रही तो हम दोस्तों सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे वीजीएच के पॉइंट पे लगा करके रखेंगे और मल्टीमीटर को भी देखेंगे। अब थोड़ा दूर से ध्यान से देखना, यहाँ पे रखेंगे। अब आपको इसमें मीटर में यहाँ पे डिस्प्ले में तीन चीज दिखाई दे रही है, मीटर भी और प्रोब लगी हुई भी वीजीएच पे और LED TV भी होना है और यहाँ पे रेड ये वाली मतलब ये वाली लाइट भी आ रही है, ठीक है। अब यहीं के यहीं कैमरे को रहने देंगे। अब पहले एलईडी को करते हैं ऑफ, ठीक है, यहाँ पे LED TV को ऑफ कर लेते हैं। देखो LED TV हमारा ऑफ कंडीशन में चला गया है, ठीक है, और यहाँ से जो हमारी 12 वोल्टेजेस हैं वो चली गई हैं, ठीक है, वो हमारी नुल हो जाएगी। और जो वीजीएच वाला पॉइंट है अब इस पर नोट करना, आप देखो अब इसे पॉइंट करने पे नोट करना, तो मैं यहाँ पे पहले डीसी पे ही लगा लेता हूँ इसको डायरेक्ट, वैसे तो ये ऑटोमेटिक है। देखो मैं डीसी पे लगा लेता हूँ इसको, डीसी पे लगा लिया तो यहाँ पे आप मिली वोल्टेज देख रहे हैं, तो यहाँ पे वोल्टेज जो है एक सेकंड के लिए आएंगे जैसे हम LED TV को ऑन करेंगे। अब देखना, ये अभी देखना, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो कितने वोल्टेज बने थे, एकदम से वन पॉइंट कुछ वोल्ट बने थे, और देखिए ये वोल्टेज घटते जा रहे हैं, मतलब यहाँ पे कुछ सेकंड के लिए वोल्टेज बने, ठीक है, कुछ सेकंड के लिए वोल्टेज बने थे वीजीएच पॉइंट पे, ठीक है। अब यहाँ जाते हैं वीजीएल पॉइंट पे, ये देखो वीजीएल पॉइंट पे यहाँ पे देख सकते हैं हमारे यहाँ पे मिली वोल्टेज आ रहे हैं 69.9 मिली वोल्ट। अब यहाँ पे LED TV को फिर से बंद करते हैं, बंद हो गया, ठीक है, तो यहाँ पे वोल्टेज चले गए, ठीक है। अब यहाँ पे से जैसे कि पता है वीजीएल पे माइनस वोल्टेज आते हैं, तो यहाँ पे माइनस की ही वन दिखा रहा है। अब देखिए दोबारा से टीवी को ऑन करता हूँ तो वोल्टेज देखेंगे कितने बढ़ते हैं, तो अभी नोट करेंगे, देखिए वोल्टेज बढ़े थे लेकिन फिर से वापसी आ गए, ठीक है, एकदम से मतलब बढ़ते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो पैनल के अंदर ये डीसी टू डीसी आईसी जो लगी हुई है ये बिल्कुल ठीक है। इसका मतलब जो डीसी टू डीसी आईसी है, इसके अंदर जो काम है या जो पीसीबी लगी हुई है ये पीसीबी बिल्कुल परफेक्ट काम कर रही है। अगर ये वोल्टेज दोस्तों जो हम यहाँ पे चेक कर रहे हैं, छोटे छोटे वोल्टेज चेक कर रहे हैं, जैसे ये हुआ वीजीएच पॉइंट हुआ, ये भी कुछ सेकंड के लिए बनना है, वीजीएल पॉइंट हुआ, ये भी कुछ सेकंड के लिए बनना है, डीवीडीडी, मतलब ये सारी वोल्टेजेस कुछ सेकंड के लिए बननी है। तो इसका मतलब दोस्तों जो हमारा पीसीबी है उसके अंदर दिक्कत नहीं है जो आईसी से रिलेटेड। तो यहाँ पे डीसी टू डीसी आईसी होती है सबसे पहले ये, ठीक है। पहले हमने बोर्ड चेक किया, एलवीडीएस चेक किया, ये पास है, फ्यूज चेक किया, ये पास है। अब ये जो हमारे यहाँ पे डीसी टू डीसी आईसी है, ये डीसी टू डीसी आईसी क्या काम करते हैं, सिर्फ बारह वोल्ट देती है और यहाँ पे सिग्नल डिवाइड करती है, वीजीएल, वीकॉम, एवीडीडी। तो ये सारे सिग्नल एक सेकंड के लिए पास हो रहे हैं। इसका मतलब हमारे कहीं ना कहीं छोटे कंपोनेंट में शॉर्टिंग है या हमारी कॉफ में शॉर्टिंग है। छोटे कंपोनेंट का मतलब जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पीएफ लगे हुए हैं, ये पीएफ लगे हुए हैं, ये पीएफ लगे हुए हैं, तो इनमें कहीं ना कहीं शॉर्टिंग है। तो अब चलिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम लाइन को बंद कर लेते हैं, यहाँ से इसे बंद कर लेते हैं LED TV को। हमने LED TV को बंद किया। अब यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम चेक करेंगे वोल्ट शॉर्टिंग तो नहीं है, एक प्रोब ग्राउंड पे लगे रहने देंगे। तो यहाँ पे बड़े पीएफ दे देख लेंगे, इसे ऑटो पे करेंगे मीटर को, ये देखो यहाँ शॉर्टिंग नहीं है, यहाँ भी शॉर्टिंग नहीं है, ठीक है। और छोटे पीएफ इधर की तरफ लगे हुए हैं, यहाँ भी शॉर्टिंग नहीं है, यहाँ भी शॉर्टिंग नहीं है। अब वीजीएच वगैरह देख लेंगे, वीजीएच तो शॉर्ट नहीं है, वीजीएच भी आपस में शॉर्ट नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे वीजीएल देख लेंगे, वीजीएल भी आपस में शॉर्ट नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे छोटे कैपेसिटर दो तीन इनको और देख लेंगे जिन पर डाउट रहता है। तो ये माइनस पॉइंट है इधर, और इधर प्लस पॉइंट है, इधर शॉर्टिंग नहीं है। मतलब जो छोटे छोटे कंपोनेंट है अप्रोक्स वे भी ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, देखिए यहाँ पे हमारे पैनल के अंदर दोस्तों कुछ कॉफ होती हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो बोई का पैनल है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है बी ओ ई, ये कंपनी है जो पैनल बनाती है, ठीक है। ये इसका सीरियल नंबर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं H V two three six W H W इस तरह से। तो यहाँ पे दो कॉफ लगी हुई है, एक कॉफ यहाँ पर है, एक कॉफ यहाँ पर है। तो दोस्तों ये वाला जो पैनल है, ज्यादातर इस वाले पैनल में दोस्तों क्या होता है, साइड कॉफ नहीं होती। हम फिर भी क्या करेंगे, साइड कॉफ एक बार चेक करेंगे। तो यहाँ पे कैमरामैन हमारे कैमरे को पकड़ेंगे। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले LED TV को पेच खोलेंगे। इसके जो हमारे यहाँ पे पेच लगे हुए हैं, ठीक है, इसके जो पैनल के पेच लगे हुए हैं, और इस पैनल के पेच खोलने के बाद हमें सबसे पहले ये देखना है इसमें साइड कॉफ तो नहीं है। वीडियो का अंत तक देखना, काफी इंपॉर्टेंट वीडियो होगी आपके लिए। तो हम यहाँ से LED TV को एक बार सीधा कर लेंगे, ठीक है। इसको यहाँ से इस तरह से करके इसका फ्रेम खोल लेंगे। तो हमने यहाँ से फ्रेम खोल लिया। फ्रेम हमने किस लिए खोला है, यहाँ पे हमने ये देखना है कि साइड कॉफ तो नहीं है। साइड कॉफ का मतलब जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाली जो कॉफ लगी हुई है, ऐसी कॉफ इधर की तरफ तो नहीं है। तो यहाँ पे आप देखेंगे बिल्कुल भी इधर भी कॉफ नहीं है, और यहाँ पे आप देखेंगे इधर भी कॉफ नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसके अंदर ऐसी कॉफ नहीं है, हम इसको बंद कर लेंगे। क्योंकि दोस्तों क्या होता है, साइड कॉफ शॉर्ट हो जाने की वजह से भी ऐसी दिक्कत आती है। तो साइड कॉफ तो शॉर्ट नहीं है। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक बार पैनल को निकालेंगे। यहाँ पे पैनल को किस चीज में से निकालेंगे, सीधा करेंगे उसमें से, बोर्ड में से। यहाँ पे जो हमारा ये एलवीडीएस लगा हुआ है ना, हम इसको रिमूव करेंगे। सबसे पहले यहाँ से रिमूव कर लिया। अब हमें यहाँ पे क्या देखना है, हमें ये देखना है ये जो साइड कॉफ मतलब जो मेन कॉफ लगी हुई है इसमें कहीं शॉर्टिंग तो नहीं है, ठीक है। मतलब कहने का ये है कि कहीं इसमें जला वाला तो नहीं है कुछ, देख ये देखेंगे तो यहाँ पे आ जाएंगे, ये देखिए, ये देख सकते हैं यहाँ पे आप, यहाँ पे देख सकते हैं जला हुआ नहीं है कुछ भी। तो यहाँ पे आप इधर की कॉफ भी देख लेंगे, उधर की तो हमने जांच ली। देखो हमें ये देखना है कहीं जला हुआ सा तो नहीं दिख रहा, ये देखो बिल्कुल देख सकते हैं, बिल्कुल साफ है, ये देखो, ठीक है ना। और इधर भी आ जाएंगे, थोड़ा एक बार दिखाइए कैमरामैन। यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉफ को इस तरह से देखना है कि कहीं आपको जली ना लगे। तो हमारी कॉफ जो है बिल्कुल ठीक है, मतलब फिजिकल बिल्कुल ठीक है, तो हमारी जली वाली तो है नहीं, क्योंकि हमारे ये सारी चीज़ें चेक करनी पड़ती हैं भाई। इसके बहुत सारे स्टेप होते हैं। अगर कहीं से जली हुई होती तो हम उसको माइनर से वहाँ से कट कर देते, तो माइनर से जो शॉर्टिंग है ना वो रिमूव हो जाती है। अब हमने ये पैनल जो है पैक कर दिया वापसी, ठीक है। अब इसको उल्टा कर लेंगे।
यहाँ से उल्टा करने के बाद इसको वापसी, ये जो हमने इसके स्केलर है, मतलब ये जो इसकी एलवीडीएस है, इसको वापसी लगा देंगे। वापसी एलवीडीएस लगा दिया तो दोस्तों अब हमें क्या करना है, तो यहाँ पे आ जाइए। अब है मेन पॉइंट, यहाँ पे देखो, तो कैमरामैन जरा हमें कैमरा दो हाथ में, अब देखो यहाँ देखो, तो यहाँ पे इसके दोस्तों ये जो यहाँ पे ये जो वाले पॉइंट देख रहे होंगे, यहाँ पे थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं। अब यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, ये देखो ये वाले जो पॉइंट्स हैं, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये ये वाले इधर की तरफ, और यहाँ पे आ दूसरी साइड आएंगे, और ये वाले इधर की तरफ, ये ये यहाँ पे इसमें सी के भी लाइंस होती हैं ये, तो ये ग्लास के अंदर या कोफ के अंदर शॉर्ट हो जाती है, तब ये दिक्कत आती है, ठीक है। यानी कि या तो हमारी कोफ के अंदर शॉर्टिंग हो जाती है या ग्लास के अंदर। वैसे ज़्यादातर कोफ के अंदर शॉर्टिंग होती है क्योंकि इसमें नैनो मॉस्फेट्स होते हैं, ठीक है, वो जब शॉर्ट हो जाते हैं तो दिक्कत आती है। अब इधर शॉर्टिंग है या इधर शॉर्टिंग है, तो ये चीज़ के लिए पता लगाने के लिए दोस्तों आप मीटर से भी चेक करोगे ना तो कभी भी शॉर्टिंग का सही तरीके से अंदाज़ा नहीं पता लग पाएगा। तो उसके लिए करना क्या है, हमें थोड़ी सी मेहनत करनी होगी, या तो इधर की सी के भी लाइन कट करनी पड़ेगी या इधर की सी के भी लाइन कट करनी पड़ेगी। तो आपको दोनों लाइन कट ना करनी पड़े, एक ही बार में कौन सी फर्स्ट लाइन कट करनी है तो हम जरा वो चीज़ देखेंगे, ठीक है। तो हम हम वही चीज़ देखते हैं। तो दोस्तों उसके लिए आपको करना क्या है, जैसे मतलब जैसे आपका अभी टीवी खुला हुआ है, ठीक है, ठीक है, आपका टीवी खुला हुआ, पहले तो आप एक बार फिर से फॉल्ट देख लो, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि मन में किसी की कोई डाउट ना रहे, ठीक है। एक बार एलईडी टीवी को फिर से ऑन करा देते हैं, आपको एक ही बार में ऐसा वो बता देंगे कि शायद आपका एलईडी टीवी दिक्कत ना करे। अब देखो मैं एलईडी टीवी को फिर से एक बार ऑन कर देता हूँ, यहाँ देखो ऑन हो गया, ठीक है ना, ग्राफिक नहीं है। अब देखो जैसे आपका एलईडी टीवी यहाँ पे खुला हुआ है, थोड़ा सा लाइट को अलग, अलग कर लेते हैं, तो आपका जैसे एलईडी खुला आपके सामने जो पड़ रहा है ना, एक तो लेफ्ट पड़ रहा है, एक राइट पड़ रहा है, तो राइट साइड की तरफ के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं कि ये वाली लाइन अंदर से शॉर्ट होने के, लेफ्ट साइड के इतने चांस नहीं होते। तो कैमरामैन कैमरा पकड़ेंगे और एक हम लेंगे शार्प सा ब्लेड, हमने एक शार्प सा ब्लेड लिया और इसको यहाँ से इस तरह से खोल लेंगे, ठीक है। अब इसको लाइन को करेंगे पहले बंद। आइए भाई कैमरामैन थोड़ा सा यहाँ पे आ जाइए। अब देखो, अब आपको यहाँ से मैं थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ, ये देखो, ठीक है, आपको जूम हो गया होगा, यहाँ पे पकड़ना कैमरामैन, यहाँ पकड़ो, ठीक है भाई। अब यहाँ पे आपको जो ये लाइंस हैं, इन लाइनों को कट करना है। यहाँ पे ये देखो मैंने जो ये लाइन कट करी है, ठीक है, मैंने ये लाइन कट करी है, तो मैं एक बार अब क्या करूंगा कि एक बार पैनल को चेक कर लेता हूँ। ठीक है, तो LED TV को ऑन करेंगे, एक बार वोल्टेज चेक करेंगे फिर से। ठीक है, तो हमारा यहाँ पे VGH point है। अब LED TV को ऑन करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 26 वोल्टेजेस आ चुके हैं। ठीक है, जो कि पहले नहीं आ रहे थे। तो माइनस के VGL point देख लेते हैं, यहाँ पे माइनस के 8 वोल्टेज आ रहे हैं। तो एक बार हम पैनल को सीधा करके देख लेंगे। तो यहाँ पे अभी हमें लग रहा है कि कुछ ना कुछ हुआ है, आप ये देख सकते हैं। तो आपके लिए सरप्राइज है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं पैनल हमारा ओके हो चुका है। यहाँ पे नो सिग्नल आ चुका है लिखा हुआ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, और पैनल भी सही चल रहा है। अगर यहाँ पे आपको लग रहा है कि वीडियो देने के बाद, ठीक है, आपको लगे कि यहाँ पे वीडियो देने के बाद यहाँ पे थोड़ी बहुत लाइनिंग है, तो आपको करना क्या है, यहाँ पे आप देखेंगे ये जो हमने लाइन ट्रैक्स काटे हैं ये आपको दोबारा से एक वन बाय वन करके जोड़ के देखने हैं। जोड़ के देखना है मतलब यहाँ पे आपको वन नंबर जोड़ना है, दूसरा नंबर जोड़ना है, जब तक आपका पैनल बंद ना हो। जब आपको लगे ना कि इस वाले ट्रैक को लास्ट जोड़ने से पैनल बंद हो गया, तब वहां पे उस ट्रैक को छोड़ देना है, बाकी सारे जोड़ देने हैं, तो आपकी पिक्चर बिल्कुल साफ आएगी। तो दोबारा से एक बार चेक कराते हैं, कैमरामैन थोड़ा सामने जाइएगा। तो हम एक बार LED TV को यहाँ से बंद कर लेते हैं। तो बंद किया, यहाँ से ऑन किया, ठीक है, और यहाँ से तो यहाँ पे आप देखेंगे हमने ऑन किया। ऑन करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे अभी हमारा कुछ नहीं आया, आएगा अभी। तो इसमें जो पिक्चर्स है वो भी मतलब जो लिख के आता है नो सिग्नल वगैरह वो सब कुछ आएगा। ये भी टू आ चुका है लिखा हुआ, ठीक है। और अभी जो नो सिग्नल है मतलब इसके अंदर कोई सिग्नल नहीं दिया तो वो भी आ चुका है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा पैनल जो ओके हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। मैंने आपको बताया अगर वीडियो देने के बाद इसमें माइनर लाइनें आती हैं तो आपको यहाँ पे ये जो लाइन्स हमने काटी हैं इन लाइनों को एक एक करके आपको जोड़ के देखना है। तो वीडियो अच्छे तो एक लाइक कर देना और जो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय श्री राम दोस्तों।